दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपनी Firebolt की Smart Watch में आलाम कैसे लगा सकते हैं इसके लिए आपको क्या करना है आपको अपना Phone ले लेना है Phone लेने के बाद आपको सिंपली आपने अपनी Watch तो DaFit अप से Connect ही कर ली होगी अप Connect करने के बाद आपको क्या करना है आपको सबसे नीचे एक Watch का आइकन दिखाएगा आप इसपे क्लिक करिएगा इसपे क्लिक करते ही आपको इस टाइप का इंटरफेस मिल जाएगा यहाँ पर आपको एक alarm का option दिखा देगा alarms का, आप इस पर click कर लिजेगा उस पर click करते ही आपको इस type का interface मिलेगा, आपको क्या करना है किसी भी एक alarm पर simply step चे click करना है click करेंगे तो आपको दिखाएगा यहाँ पर set alarm, आपको सबसे पहले तो यहाँ पर time set कर देना है ठीक है, तो जैसे की for example यहाँ पर हम दिखाते हैं आपको ठीक है, यहाँ पर 24 hour format दिखा रहा है तो जैसे की माल लेते हैं अगर आपको सुबा के 6 बजे की लगानी है ठीक है, तो यहाँ पर हमने 6 पर click कर दिया और यहाँ पर 0 ही रहन दिया अगर 6, 15 या फिर 6 की लगानी है तो आप यहाँ पर simply 6, 30 कर दीजेगा ठीक है, इस type से ओके, यहाँ पर 6, 30, अगर आपको 6, 7 की लगानी है तो इस type से कर दीजेगा, 6, 8 की लगानी इस टाइप से कर दीजेगा ठीक है रात की अगर लगा नहीं है तो फिर आप यहाँ पे इस टाइप से जो है 17, 18, 19, 20 यहाँ पे इस टाइप से सेलेक्ट कर सकते हैं ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर आपको repeat दिखा रहा होगा ठीक है तो आपको यहाँ पर select क कर लेना है कब-कब repeat हो अलाम जिस जिस दिन आप चाहते हैं repeat हो उस उस पर आप click कर दीजे ठीक है अगर सारे पे ही चाहते है repeat हो तो आप सब पर इस type से click कर दीजेगा और उसके बाद उपर save पर click कर दीजेगा जैसे save पर click कर देंगे यह alarm आपकी लग जाएगी जित्ते भी बजे की आपने लगाई होगी आप इसको अगर बंद करना चाहते है ठीक है तो फिर आप यहां से भी कर सकते है अपनी watch से ठीक है यहां पर आप customize नहीं कर सकते मतलब set वेगर है नहीं कर सकते बट यहां पर आप जो है on off कर सकते है जैसे प्रेस ऐसे और भी वीडियोज देखने के लिए